एंकर ZEE न्यूज़ के रोहित रंजन ने Supreme Court में अजीबोगरीब वाकया हुआ है और जज बोले, कल होगी सुनवाई, पर वकील ने कहा, हमने तो याचिका ही नहीं दायर की। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकॉन को भी दबा दो। एंकर रोहित रंजन के केस में बुधवार को Supreme Court में अजीबोगरीब वाकया हुआ था। उसमें सिद्धार्थ लूथरा के एक केस की सुनवाई जस्टिस इंदिरा बनर्जी और जस्टिस जेके महेश्वरी कर रहे थे। इसी दौरान कोर्ट ने बताया कि ZEE न्यूज़ के एंकर रोहित रंजन के खिलाफ कई जगह पे एफआईआर दर्ज की गई है और इन जगहों की गई एफआईआर से इस जज पर कहा कि ठीक है, कल होगी सुनवाई। रोहित रंजन के अधिवक्ता ने कहा कि अभी तक तो हमने केस ही फाइल नहीं किया। इस पर जस्टिस नाराज़ हो गए और अधिवक्ता को डांट लगाते हुए कहा कि हमने आदेश जारी कर दिया है, आपने केस फाइल नहीं किया। ऐसे में माना जा रहा है कि इस पर केस सेवन जुलाई को सुनवाई नहीं होगी। कारण यही है, रोहित रंजन के अधिवक्ता की तरफ से अभी तक Supreme Court में याचिका दायर नहीं की गई है। गाजियाबाद की एसएसपी की दफ्तर पहुंची छत्तीसगढ़ पुलिस। मंगलवार को रोहित रंजन की गिरफ्तारी में इंदिरापुरम पुलिस ने अड़चन डाली थी। इसकी शिकायत छत्तीसगढ़ के एसपी ने गाजियाबाद की एसपी क्राइम दीक्षा शर्मा से की है। उन्होंने इंदिरा नगर के एसएचओ और उनके साथी कर, पुलिस कर्मचारी पर मुकदमा दर्ज करने की मांग की है। बुधवार को सुबह नौ बजे छत्तीसगढ़ के रायपुर पुलिस में फिर रोहित के फ्लैट पहुंची। वहां ताला बंद था। ये फ्लैट गाजियाबाद के इंदिरापुरम में सोसाइटी में आया था। फ्लैट जाने से पहले गाजियाबाद इंदिरापुरम थाने में छत्तीसगढ़ पुलिस ने अपनी आने की सूचना भी दी थी। रोहित की फरारी पंचनामा तैयार किया गया, उनके तलाश की जा रही है।